मध्यप्रदेश्य मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज गॉलियर वैपार मेले का अपचारी शुभारब गिया। उन्होंने कारिकरम को संबोधित करते हुए कहा कि गॉलियर मेले के वैभव को और आगे बढ़ाया जाएगा। साथ ही इसे अंतराष्टी अस्तर तक ले जाये जाएगा। इस दोरान मोहन यादव ने मन से संबोधित करते हुए माधव राव सिंधिया से लेकर उनके पुर्वजों की योगदान को याद किया। सीम यादव ने कहा कि माधव महराश ने उज्जैन में मेला शुरू करवाया यह मेला इस राजवंश का गौरफ शाली इतिहास है। और फिर मेले में जनता आये तो मेले की प्रदिष्था में चार चांग लगते हैं। प्यापारियों की तरब से महिस पुद्गर जी यहां उपस्टे थे, उनकी पूरी टीम है। और में सवस्ताओं की वह सब लोग इस दिस्ता में प्रत्सीर है। जल्दी से जल्दी बेला मूर्त पुरूप ले। जनता जनारदन की भी उपस्थिती और उल्लास इस बात को प्रदर्शित करता है। सर्भी कितनी भी हो लेकिन बेले में भीड कम नहीं होगी। और में यह इसमर्ण करना चाहूँँगा कि मादर्मा महराज साब ने उज्जेन का भी वर्तमान का जो सुरूप है। उसको बदलने में किस-किसी का मड़ा योगदान है तो वह मादर्माहराज का योगदान है। मैं उनको इसमर्ण करना चाहता हूँगा। जिसको नया महाकाल केते हैं उसके पहले का पास का दूना महाकाल और उज्जेन के सभी देवस्तान वह सारे के सारे देवस्तान ग given 18 वर्शों में जो मैनथ और मशक्त करके एक बिमारी मनादान उ राच्ट निखे मैं अवह निया YouTube में राष्ट्रपटल हूंचाने का संकन मचासी थानि नितित हैस के आई सब केसार कुशन पूरवस्त तरेगा इविश्मा स्वाब को दिलाए जिए आपके हर खौाइश को आपके हर सभ्में को जैसे तरान मंद पीजी ने सलेव कहा है इस अधी इस नुग जो नुग साल पराणा प्रारम में था तो यादि किया है और यह मेला और उन्नति करेगा आने वाले समय में अंटराश्टी स्तर का बने हमसे प्रयास करें